अपने Tabassum Talkies को ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा।
आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं होशांग गोविल, आपकी अपनी तबस्सुम जी का बेटा, और आप देख रहे हैं Tabassum Talkies.
हाँ फतेह खान, तुझे कहा, क्योंकि अब तो मेरा बाप नहीं रहा। बाप बनकर बेटे के बारे में सोचना तेरे बस का नहीं रहा।
रूप है या कुदरत की कोई जादूगरी।
दोस्तों, आज जिस एक्ट्रेस की बात मैं करने वाला हूं वो बहुत खूबसूरत थी, बहुत टैलेंटेड थी और एक ट्रेंड क्लासिकल डांसर थी। और उन्होंने अपनी पहली फिल्म Salman Khan के ऑपोजिट की और फिल्म सुपर डुपर हिट थी। लेकिन एक कॉन्ट्रैक्ट की वजह से, यस, एक कॉन्ट्रैक्ट की वजह से उनका पूरा करियर बर्बाद हो गया। और वो है चांद जैसे चेहरे वाली Chandni.
तुम्ही से चमकता है ये चांद, बोलो शपथ लूं चांद की?
नहीं नहीं, ये घटता बढ़ता रहता है। मत लो शपथ, मुझको है विश्वास तुम्हारा, मेरा तन मन जीवन।
एक दिन वो सब कुछ अपने आप समझ जाएगा और खुद मुझसे आकर कहेगा, रूपा मैं तुमसे शादी करना चाहता।
Chandni की पैदाइश हुई दिल्ली में एक मिडिल क्लास फैमिली में और उन्होंने अपनी स्कूलिंग भी दिल्ली में की। Chandni का असली और पूरा नाम है नवोदिता शर्मा। Chandni का कोई फिल्मी बैकग्राउंड नहीं था, लेकिन हर एक्टर की तरह उन्हें भी एक्टिंग करने का शौक, एक्ट्रेस बनने का शौक बचपन से था। इसलिए उन्होंने क्लासिकल डांस की तालीम बाकायदा हासिल की। जब वो कॉलेज में थी तो उन्होंने पेपर में एक ऐड देखा कि एक फिल्म प्लान हो रही है और उसमें Salman Khan के ऑपोजिट एक फ्रेश फेस की तलाश है। फिर क्या था, Chandni ने वो फॉर्म भरा, सबमिट किया, सिलेक्ट हो गई और दिल्ली से मुंबई आ गई, फिल्म साइन कर ली। उन दिनों Salman Khan की फिल्म मैंने प्यार किया सुपर डुपर हिट थी, इसलिए Chandni की खुशी डबल हो गई। फिल्म का नाम था सनम बेवफा, जो आई थी नाइनटीन नाइंटी वन में।
ये क्या बदतमीजी है तुम्हारी, ये हिम्मत कि तुम यहाँ भी पहुंच गए?
मुझे यहीं पहुंचना चाहिए था, सो मैं पहुंच गया।
हम कहते हैं चले जाओ, दफा हो जाओ यहाँ से, कहीं किसी की नजर तुम पे पड़ गई तो कयामत आ जाएगी।
हाय,
तूने दिल मेरा तोड़ा, कहीं का ना छोड़ा, सनम बेवफा, सनम बेवफा।
सनम बेवफा सुपरहिट हो गई, खास तौर पे इसका म्यूजिक, और Chandni को ढेर सारी फिल्मों की ऑफर्स आने लगी, लेकिन Chandni वो ऑफर्स एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी क्योंकि सनम बेवफा के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर सावन कुमार टाक ने एक बहुत ही स्ट्रांग कॉन्ट्रैक्ट बनाया था Chandni के साथ कि वो तीन साल तक कोई बाहर की फिल्म साइन नहीं करेंगे। इस कॉन्ट्रैक्ट की वजह से Chandni के हाथ से बड़ी बड़ी फिल्में निकल गई, जिसका फायदा दूसरी हीरोइंस को हुआ। Chandni को बहुत अफसोस हो रहा था कि वो बड़ी बड़ी फिल्में साइन नहीं कर पा रही हैं कॉन्ट्रैक्ट की वजह से, इसलिए उन्होंने सावन कुमार टाक से रिक्वेस्ट की कि कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर दें, टर्मिनेट कर दें। लेकिन जब तक कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ बहुत देर हो चुकी थी और Chandni को मेन लीड के रोल्स नहीं मिल रहे थे। फिर भी उन्होंने कुछ फिल्में साइन कर ली और वो फिल्में थी आजा सनम, मिस्टर आजाद और जय किशन।
आ हा हा, बनो मत। पांच लाख का आधा ढाई लाख हाथ पे रखो।
ढाई लाख? अबे तेरे बाप ने भी ढाई लाख देखे कभी?
नहीं देखा, इसीलिए तो जल्दी मर गया। लेकिन उस बाप की ये बेटी जरूर देखेगी। निकाल फटाफट।
उसे मार डालने से क्या होगा आजाद? क्या हमारी तकलीफें दूर हो जाएंगी? ये जली हुई बस्ती क्या फिर से बस जाएगी? चंपा मौसी की बच्ची क्या फिर से वापस लौट आएगी?
तो मैं क्या करूं?
फिल्मों में सेकंड लीड करने की वजह से Chandni का टॉप की हीरोइन बनने का ख्वाब साकार नहीं हो पाया और फिल्म इंडस्ट्री में बहुत सी नई हीरोइंस आ चुकी थीं, जैसे दिव्या भारती, आयशा जुल्का, जूही चावला और कई और। और Chandni इन सब के सामने टिक नहीं पाई। आहिस्ता आहिस्ता उन्हें काम मिलना कम हो गया, इसलिए Chandni ने सोचा कि करियर में तो सक्सेस नहीं मिला तो कम से कम लाइफ में तो सेटल हो जाऊं। और सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में Chandni ने एक ओरलैंडो के बिजनेसमैन से शादी कर ली। उनका नाम है सतीश शर्मा। उनकी दो बेटियां हैं, करीना और करिश्मा। कपूर नहीं, शर्मा। शादी के बाद Chandni ने दो तीन फिल्मों में काम किया, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। और उनकी आखिरी फिल्म आई थी उन्नीस सौ छियानवे में और उस फिल्म का नाम था हाहाकार।
हाँ, सब याद है। तुमने मेरी जान से भी कीमती चीज, मेरी इज्जत बचाई थी।
हम्म, तो क्या देती है उसके बदले में बोल?
क्या चाहिए तुम्हें?
दोस्तों, आजकल Chandni अपने फैमिली के साथ ऑरलैंडो में रहती हैं और बहुत खुश हैं, बहुत एक्टिव हैं और कहती हैं, मैं एक रिटायर्ड हीरोइन की तरह जीना नहीं चाहती, इसलिए मैंने एक डांस एकेडमी शुरू की है जहां मैं लड़कों को और लड़कियों को डांस सिखाती हूं और दुनिया भर में स्टेज परफॉर्मेंस देती हूं। वो ये भी कहती हैं कि फिल्म इंडस्ट्री ने मेरी कदर नहीं की, लेकिन आज भी फिल्म इंडस्ट्री मेरे दिल में बसती है। वाह Chandni वाह, कीप it up.
तो दोस्तों ऐसी बातें भी मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा। आप बस देखते रहिए Tabassum Talkies, करते रहिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।